Hi guys, welcome to Current Affairs Funda. मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और इस वीडियो में हम 15 अक्टूबर के Current Affairs MCQs करेंगे। फ्रेंड्स, Nobel prize 2020 winners को याद करना अब आसान होगा आपके लिए, क्योंकि इन्हें याद करने की ट्रिक और इनसे जुड़ी सभी जानकारी वाली वीडियो हमने कल अपने चैनल पर अपलोड कर दी है। आप Playlist में जाकर इन्हें देख सकते हैं और यहाँ से एक क्वेश्चन बनता है एग्जाम में, ये बात आप ध्यान रखना। चलिए फिर बिना देरी किए शुरू करते हैं इस वीडियो को। The multinational food and beverage major PepsiCo will set up a greenfield potato chips production unit in which state? The correct answer is option D. तो multinational food and beverage company PepsiCo Uttar Pradesh में ग्रीनफील्ड आलू चिप्स उत्पादन इकाई स्थापित करेगी और इसका जो सेटअप का पूरा प्रोसेस है वो शुरू भी हो चुका है और ये यूनिट मथुरा डिस्ट्रिक्ट के कोसी में स्थापित की जाएगी। यूपी से जुड़े अगर हाल ही के Current Affairs की बात करें तो उत्तर प्रदेश सीएम योगी आदित्यनाथ ने एनआरआई यूनिफाइड पोर्टल लॉन्च किया है। फ्रेंड्स, क्वेश्चन इस तरह से बन जाता है कि किस राज्य ने एनआरआई यूनिफाइड पोर्टल को लॉन्च किया है, तो आंसर होगा उत्तर प्रदेश। साथ ही में उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने आयुष कवच इस ऐप को भी लॉन्च किया है। उत्तर प्रदेश सीएम योगी आदित्यनाथ ने you rice portal को भी लॉन्च किया है। फ्रेंड्स, you rice portal का मतलब है unified reimagined innovation for students empowerment portal. इस पोर्टल में digital content, online exams, digital assessment, digital examination papers, internship content provide कराया जाएगा। और हाल ही में उत्तर प्रदेश के सीएम योगी आदित्यनाथ ने यह भी घोषणा की थी कि नोएडा में इंडिया का बिगेस्ट फिल्म सिटी सेटअप की जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which ministry has introduced artificial intelligence and machine learning for strengthening its single window system portal Champions? The correct answer is option D. तो ministry of micro small and medium enterprises, इसने अपने सिंगल विंडो सिस्टम पोर्टल जिसका नाम है चैंपियंस, इसको मजबूत करने के लिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और मशीन लर्निंग की शुरुआत की है। फ्रेंड्स, क्वेश्चन इस तरह से भी पूछा जा सकता है कि चैंपियंस पोर्टल ये किस मिनिस्ट्री द्वारा शुरू किया गया है या किस मिनिस्ट्री से संबंधित है, तो आंसर होगा ministry of micro small and medium enterprises. और इस चैंपियंस पोर्टल को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा जून 2020 में लॉन्च किया गया था। फ्रेंड्स, नितिन गडकरी के पास दो मिनिस्ट्रीज हैं, मिनिस्ट्री ऑफ एमएसएमई यानी ministry of micro small and medium enterprises, और दूसरी मिनिस्ट्री इनके पास है ministry of road transport and highways. इनसे जुड़े अगर Current Affairs की बात करें तो हाल ही में इन्होंने नेशनल हाईवेज पर प्लांटेशन को मॉनिटर करने के लिए हरित पथ नाम की एक ऐप लॉन्च की थी। साथ ही इन्होंने एमएसएमई सेक्टर के लिए एक एडवाइजरी प्लेटफॉर्म लॉन्च किया जिसका नाम था रीस्टार्ट इंडिया।
और इन्होंने एक गति पोर्टल भी लॉन्च किया ताकि तीन लाख करोड़ की लागत के रोड प्रोजेक्ट्स को मॉनिटर किया जा सके और उनके निर्माण कार्य में तेजी लाई जा सके। Next question, who launched the second phase of thalassemia Bal Seva Yojana for the underprivileged thalassemic patients? The correct answer is option B. तो जो अंडर प्रिविलेज्ड थैलेसीमिक रोगी हैं इनके लिए थैलेसीमिया बाल सेवा योजना के दूसरे चरण का शुभारंभ डॉक्टर हर्षवर्धन ने किया है। फ्रेंड्स, थैलेसीमिया एक इनहेरिटेड ब्लड डिसऑर्डर होता है जिसमें हीमोग्लोबिन की मात्रा सामान्य मात्रा से कम हो जाती है और रेड ब्लड सेल्स प्रॉपर काम नहीं करती हैं। और एक बात आप और याद रखना, डॉक्टर हर्षवर्धन के पास तीन मिनिस्ट्रीज हैं, ministry of science and technology, ministry of health and family welfare and ministry of earth sciences. Next question, which country contributed one million dollar to the United Nations Relief and Works Agency for Palestine refugees in Near East? The correct answer is option A. तो भारत ने निकट पूर्व में फिलिस्तीन शरणार्थियों के लिए संयुक्त राष्ट्र राहत और निर्माण एजेंसी में वन मिलियन डॉलर का योगदान दिया है। Next question, the Reserve Bank of India has extended the tenure of Jammu and Kashmir Bank chairman and MD R K Chhibber by how many months? The correct answer is option B. तो भारतीय रिजर्व बैंक ने जम्मू और कश्मीर बैंक के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक आर के छिब्बर का कार्यकाल अगले छह महीने तक बढ़ा दिया है। जम्मू एंड कश्मीर बैंक का हेडक्वार्टर है श्रीनगर में। Next question, Which country has become the first nation to approve HB4 drought resistant genetically modified wheat? The correct answer is option D. तो HB4 जो कि एक drought resistant genetically modified wheat है, तो इसको मंजूरी देने वाला पहली कंट्री बन गई है अर्जेंटीना। अर्जेंटीना की कैपिटल है बुएनोस आयरेस, यहाँ की कैपिटल है पेसो। और पेसो और किन किन कंट्रीज की कैपिटल है? Chile, Cuba, Colombia, Mexico, Philippines, Uruguay and Dominican Republic. Friends, H B four technology इस तरह के बीज तैयार करती है जो सूखा पड़ने पर भी प्रोडक्शन दे सके। Next question, a British bomb left over from Second World War has been detonated in which country? The correct answer is option D. तो द्वितीय विश्व युद्ध से अवशेष एक ब्रिटिश बम पोलैंड में विस्फोट हुआ है और पोलैंड की कैपिटल है वॉर्सो और यहाँ की करेंसी है Polish zloty.
नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स, एक बात और याद रखना, जो यहाँ के पोलैंड के प्रेसिडेंट हैं ये हाल ही में री इलेक्ट किए गए हैं अपने सेकंड टर्म के लिए, तो ये इनका नाम है एंड्रेस डूडा। तो ये क्वेश्चन एग्जाम में बन सकता है कि एंड्रेस डूडा किस देश के दूस-, किस देश के प्रेसिडेंट के तौर पर दूसरी बार नियुक्त किए गए हैं, तो आंसर, तो आंसर होगा Poland. India approved MOU with which country for collaboration in sustainable groundwater management? The correct answer is option B. तो भारत ने स्थायी भूजल प्रबंधन में सहयोग के लिए ऑस्ट्रेलिया देश के साथ समझौता ज्ञापन को मंजूरी दी है। फ्रेंड्स, ऑस्ट्रेलिया की अगर बात करें तो भारत ने हाल ही में ऑस्ट्रेलिया के साथ पासेक्स नवल एक्सरसाइज भी कंक्लूड की इंडियन ओशियन में, और इससे पहले भारत फ्रांस, यूएसए और जापान के साथ भी पासेक्स नवल एक्सरसाइज कंक्लूड कर चुका है। Next question, who has been named the brand ambassador for India's first ever homegrown professional badminton brand Transform? The correct answer is option C. तो भारत के पहले home grown professional badminton brand जिसका नाम ट्रांसफॉर्म है, इसके ब्रांड एम्बेसडर के तौर पर नियुक्त किया गया है चेतन भगत को। ये एक शटलर है यानी बैडमिंटन प्लेयर है। और अगर बैडमिंटन प्लेयर से जुड़ी हाल ही की खबर की बात करें तो साइना नेहवाल, इन्हें एंकर्स इनोवेशंस इसका ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया था जनवरी 2020 में। फ्रेंड्स, ये जो मैं आपके लिए रिवाइज कराता हूँ ये पिछले जनवरी से लेके अब तक के Current Affairs होते हैं, तो आप एक को भी स्किप ना किया कीजिए। देखिए, हाल ही में जो भी एग्जाम हुए हैं, तीन चार एग्जाम जो भी हुए हैं हाल ही में, जिनमें Current Affairs या फिर जनरल नॉलेज पूछी गई है, तो इसमें जब हमारा ये कोरोना आया इससे पहले के जो मंथ्स हैं, तीन चार मंथ्स हैं, यहाँ से भी क्वेश्चन उठाए जा रहे हैं, तो वे मंथ्स भी आपके इंपॉर्टेंट है नवंबर से लेके और अब तक के। India has been re-elected as the president of the International Solar Alliance for a term of how many years? The correct answer is option A. तो भारत को दो वर्षों के लिए अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन के अध्यक्ष के रूप में फिर से चुना गया है और साथ में फ्रांस को भी को प्रेसिडेंट के रूप में चुना गया है दो साल के लिए। फ्रेंड्स, इंटरनेशनल सोलर अलायंस 121 कंट्रीज की एक अलायंस है जिसे कि भारत द्वारा शुरू किया गया था और इनमें ज़्यादातर कंट्रीज वे हैं जो या तो कंप्लीटली और पार्टली ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न के बीच में लाई करती हैं और इसका हेडक्वार्टर्स है Gurugram in Haryana. Friends, international solar alliance की घोषणा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने और तब के फ्रांस के प्रेसिडेंट फ्रैंकोइस होलांदे ने 30 नवंबर 2015 को पेरिस में की थी।
World Calamity Control Day is observed on which day? The correct answer is option B. तो विश्व आपदा नियंत्रण दिवस 13 अक्टूबर को मनाया जाता है। फ्रेंड्स, इसको International Day for Disaster Risk Reduction के नाम से भी जाना जाता है, तो क्वेश्चन कैसे भी बन सकता है। और इस बार इसका थीम रहा डिजास्टर रिस्क गवर्नेंस। फ्रेंड्स, एक क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछा जाता है कि सेंडाई फ्रेमवर्क ये किससे रिलेटेड है। चार ऑप्शन दे दिए जाते हैं, फिर पूछ लिया जाता है किससे रिलेटेड है। ये SSC में भी पूछा जा चुका है और यूपीपीसीएस में भी पूछा जा चुका है। तो ये सेंडाई फ्रेमवर्क रिलेटेड है डिजास्टर रिस्क रिडक्शन से। जो सेंडाई है ये एक जापान में एक सिटी है, उसी के नाम पर यह फ्रेमवर्क तैयार किया गया है। Sadyr Japarov is the new prime minister of which country? The correct answer is option B. तो सदिर जैपरोव को किर्गिस्तान के नए प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किया गया है। यहाँ की कैपिटल है बिश्केक, करेंसी है सोम और प्रेसिडेंट है सुरोनबे जीनबेकोव। फ्रेंड्स, ये पांचों कंट्री आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है और इनकी कैपिटल सिटी ये कई एग्जाम्स में इस तरह से पूछ ली जाती है कि आपको कैपिटल दे दी जाती है और पूछा जाता है किस कंट्री की कैपिटल सिटी है। कई बार एग्जाम में आपको देखने को मिलेगा, चाहे वो बैंक में हो और जो बड़े पेपर होते हैं जैसे पीसीएस टाइप के पेपर होते हैं उनमें तो डायरेक्ट मैच द फॉलोइंग आ जाता है। तो याद रखना, कजाकिस्तानी कैपिटल है नूर सुल्तान, उज्बेकिस्तानी कैपिटल है ताशकंद, ताजिकिस्तानी कैपिटल है दुशानबे, किर्गिस्तानी कैपिटल है बिश्केक और तुर्कमेनिस्तानी कैपिटल है अशगाबात। इसको आप नोट डाउन कर लीजिए, काफी इंपॉर्टेंट ये टेबल है। अब देखते हैं आज के इंपॉर्टेंट वन लाइनर्स। यूजीसी यानी यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन, इसने 24 विश्वविद्यालयों को फर्जी घोषित किया है और इनमें सबसे ज्यादा है उत्तर प्रदेश में, उसके बाद दिल्ली में। फिनटेक कंपनी रेजोरपे ये हाल ही में यूनिकॉर्न स्टेटस इसने प्राप्त कर लिया है। फ्रेंड्स, यूनिकॉर्न कोई कंपनी या स्टार्टअप तब बनता है जब उसकी वैल्यूएशन वन बिलियन डॉलर से अधिक हो जाती है और ये जो टर्म है यूनिकॉर्न, इसे एलन ली द्वारा कॉइन किया गया था। बेंगलुरु स्थित इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी कंपनी विप्रो ने हाल ही में एक्सिमियस डिजाइन को एक्वायर करने का डिसीजन लिया है। भारतीय पैरा एथलीट और बैडमिंटन खिलाड़ी मानसी जोशी को टाइम पत्रिका की नेक्स्ट जनरेशन लीडर के खिताब से सम्मानित किया गया है। फ्रेंड्स, अब देखते हैं प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चंस के answer. Tata Institute of Fundamental Research is located in which city? Mumbai. Tomb of Sher Shah Suri is located in which state? Bihar. Kankaria Lake is located in which state? Gujarat. Who is often known as the Bard of Avon? William Shakespeare. Kamakhya Temple is situated in which state? Assam.
अब देखते हैं आज के assignment questions. National Dairy Research Institute is located in which city? Who is the current Director General of the International Solar Alliance? Thol Lake Bird Sanctuary is located in which state? World Food Programme is headquartered in which city? Ramanath Swami Temple is situated in which state? Friends, daily की तरह आप इन पांचों क्वेश्चंस के आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर प्रोवाइड करें। इससे आपको ये हमेशा के लिए याद रह जाएंगे, इतना फायदा आपको रह स-, रहता है। वरना अगले दिन तो मैं आपको बताता ही हूँ, लेकिन आप अगर खुद से खोजेंगे और कमेंट बॉक्स में लिखेंगे तो आपको ये हमेशा के लिए याद रह जाएंगे। और साथ में आप सभी Current Affairs Funda को Telegram पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पर Current Affairs की Playlist दी गई है, इसको जरूर देखें और अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप एंड Telegram पर शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करके फ्रेंड्स ये जरूर बताएं आपको यह वीडियो कैसी लगी। Thank you guys.